आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं छः ऐसे शेयर जो मार्केट में 100 परसेंट की monopoli रखते हैं और बहुत शानदार रिटर्न देने की इनकी संभावना है इन फ्यूचर। पहले भी इन्होंने बहुत अच्छे रिटर्न पहले दिए हैं हमें, लेकिन अब जो है आगे और भी अच्छे रिटर्न हमें इनसे मिल सकते हैं। तो देखेंगे कौन कौन सी ये कंपनियां हैं, कौन कौन से शेयर हैं ये। साथ ही साथ इनके फंडामेंटल्स भी देखने की कोशिश करेंगे शॉर्ट में, क्योंकि अगर डिटेल में देखेंगे तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। यदि आप चाहेंगे तो इसमें एक डिटेल वीडियो भी इनकी बना दी जाएगी और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा इसमें से कौन से शेयर हैं आपके पास। तो चलिए शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल पर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं। देखिए पहली जो कंपनी है बारह हज़ार एक सौ पचानवे करोड़ की छोटी सी कंपनी, एक सौ छत्तीस का प्राइस चल रहा है, दो सौ बावन हाई, एक सौ उनतीस लो, बुक वैल्यू आठ की है, पी बयालीस का है, आर ओ सी और आर ओ ई देखिए बहुत शानदार है, अड़तालीस परसेंट का आर ओ ई और आर ओ सी है तिरसठ परसेंट का। छोटा सा कंपनी डिविडेंड भी देती है, फेस वैल्यू है एक की। कंपनी का नाम है आई ई एक्स लिमिटेड, जिसे हम इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड के नाम से भी जानते हैं। कंपनी के कॉन्ज और प्रोज देखें तो आप देखेंगे कि 16 गुना अपनी बुक वैल्यू से ऊपर ट्रेड कर रहा है, क्योंकि अच्छे प्रॉफिट करती है तो ये हो ही जाता है। और डेबिटर डेज जो है इसने इंक्रीज किए हैं, 26 से 74 कर दिए हैं इसने। और अगर देखिए प्रोज देखें तो एक डेप्ट फ्री कंपनी है और प्रॉफिट ग्रोथ पाँच साल का चौबीस परसेंट का बनाया हुआ है इसने। तीन साल का आर ओ ई देखिए छियालीस पॉइंट नाइन परसेंट का, मतलब पैंतालीस, वो सैंतालीस परसेंट का है लगभग। और एक हेल्दी डिविडेंड पे आउट भी इसने बावन परसेंट का बनाया हुआ है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो देखिए अभी जो है थोड़ा सा ख़राब होता हुआ दिखा है, पहले बहुत अच्छा था ये। पंद्रह परसेंट एफ आई के पास, डी आई के पास इक्कीस परसेंट और बासठ परसेंट पब्लिक के पास है। ये थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है। अदर्स के पास भी है जीरो पॉइंट टू सेवन परसेंट का, तो ठीक ठाक एक हमें शेयर होल्डिंग पैटर्न देखने को मिलता है इसमें। कंपनी के पास छः सौ बासठ करोड़ के रिजर्व हैं और सिर्फ सोलह करोड़ का कर्जा है, यहाँ आप देख सकते हैं। तो बहुत अच्छी बात है ये। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा भारत पे के ट्वेल्व परसेंट क्लब के बारे में। और देखिए ये जो ट्वेल्व परसेंट क्लब है इसमें आप पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं मिनिमम हज़ार रुपये से लेकर मैक्सिमम कितने भी, और इस पे आपको बारह परसेंट का लाभ मिलता है। जो हमें ब्याज दर मिलती है, रिटर्न मिलता है, वो मिलता है बारह परसेंट का। और मार्केट में बारह परसेंट का रिटर्न एक अच्छा रिटर्न माना जाता है, तो काफ़ी अच्छा रिटर्न होता है बारह परसेंट का। इसमें इन्वेस्ट करके आप महीने का दस हज़ार रुपये तक कमा सकते हैं। अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ देखिए इसकी सबसे अच्छी बात जो है, एक तो ये आरबीआई से अप्रूव है, P to P N P F C है ये। और ये जो है अगर आप लोन भी इससे लेना चाहते हैं तो लोन भी देती है। लोन पर भी ये सिर्फ बारह परसेंट का ही ब्याज लेती है, लेकिन इसको पहले आपने ज्वाइन करना होता है, तभी बारह परसेंट पर इस पर आपको लोन मिलता है। और देखिए कभी भी आप किसी भी बैंक में जमा करते हैं तो आपको जो ब्याज मिलता है वहाँ चार से तीन से चार परसेंट तक का मिलता है। और अगर हद से ज़्यादा आप एफडी करा लेते हैं तो वहाँ मिलता है आपको सात से आठ परसेंट का, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं होता है। लेकिन यहाँ अगर आप कराते हैं, यहाँ आप पैसा जमा करते हैं तो आपको मिलेगा बारह परसेंट का रिटर्न, जो कि बहुत शानदार है। और बैंक से जब आप लोन भी लेना जा-, जाते हैं तो पंद्रह से सोलह परसेंट पर आपको लोन मिलता है, उसमें भी बहुत झंझट होता है, कि इतने सारे पेपर लगाओ, ये लगाओ, वो लगाओ, लेकिन यहाँ पर जो है कुछ भी नहीं, बस एक बार आपने प्रोफाइल क्रिएट कर दी, इसके आप एक बार मेंबर बन गए तो वहाँ से आपको फिर लोन लेना है तो 12% पर मिल जाएगा। और सारी चीज़ डिजिटल होती है, कोई इसमें एक्स्ट्रा कुछ नहीं लगाना पड़ेगा आपको, सारी की सारी चीज़ें डिजिटल हैं। आप इसमें यूपीआई से, गूगल पे, फ़ोन पे, जिससे भी चाहें डिपॉजिट कर सकते हैं और सीधे अकाउंट में आप अपने पैसे इससे ले सकते हैं। वहीं आपका जो डेली का जो भी अर्निंग होती है वो आपकी सीधे अकाउंट में आ जाती है और जो आपका मूल होता है वो इसके अकाउंट में बना रहता है। तो इसको ज्वाइन करना है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरा हमारा जो शेयर है इसका नाम है IRCTC या Indian railway catering and tourism corporation limited. 641 का करंट प्राइस है, बहुत शानदार है, सिर्फ इक्यावन हज़ार करोड़ की कंपनी है और इसका जो मार्केट में शेयर है वो है 100% का, 100% monopoli का ये बिजनेस है। इसका करंट प्राइस 641 का है, 28 के बुक वैल्यू, सत्तावन का पी, इक्यावन परसेंट का आर ओ सी, देखिए उनतालीस परसेंट का है आर ओ ई, तो बहुत शानदार आर ओ ई और आर ओ सी दे रही है। एक बार ये स्प्लिट भी हो चुका है तो बहुत अच्छी बात है ये भी कंपनी के लिए। साथ ही साथ कॉन्ज और प्रोज देखें तो यहाँ देखेंगे ट्रेडिंग कर रहा है ये 22 गुना ऊपर अपने उससे, अपने बुक वैल्यू से, और 5% इसके प्रमोटर्स ने अभी घटाई है हिस्सेदारी। सेल्स ग्रोथ थोड़ी कम है पिछले 5 सालों में, लेकिन यहाँ देखें आप प्रोज में तो ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री कंपनी है, एक गुड क्वार्टर की इसकी संभावना है। 24% का सी ए जी आर 5 साल से है, 3 साल का आर ओ ई है इकतीस परसेंट का, तो बहुत शानदार है ये भी। एक हेल्दी डिविडेंड पे आउट भी इसने बना रखा है इकतालीस परसेंट का। कंपनी के पास 2000 करोड़ के रिजर्व हैं, 2078 करोड़ के, 178 का कर्जा भी है, छोटा सा कर्जा, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है अभी, क्योंकि अपने बिजनेस को ये एक्सटेंड कर रही है। और देखिए प्रमोटर होल्डिंग की जो बात की थी हमने कि इसने सेल की है, तो वो सिर्फ इसीलिए की है क्योंकि इसे फंड की ज़रूरत थी। देखिए बयास, सॉरी, बासठ परसेंट इसमें प्रमोटर होल्डिंग है, एफ I आई सात परसेंट और लगभग नौ परसेंट के आसपास डी I आई और पब्लिक के पास सिर्फ बाईस परसेंट है। तो काफ़ी अच्छा हमें शेयर होल्डिंग पैटर्न भी कंपनी में देखने को मिलता है। हमारी तीसरी कंपनी है, इसका नाम है मोल्टेक पैकेजिंग लिमिटेड और ये भी रखती है मार्केट में 100% की monopoli. 998 का इसका करंट प्राइस चल रहा है अभी। सिर्फ और सिर्फ 3000 करोड़ की कंपनी है। देखिए 3307 करोड़ की, नौ सौ अट्ठानवे का करंट प्राइस, पी देखिए 44 का है, थोड़ा सा महंगा। बुक वैल्यू 148 की है, डिविडेंड यील्ड है इसका 0.8% का, फेस वैल्यू 5 की है, तो स्प्लिट भी हमें देखने को मिल सकता है। आर ओ ई है 18.8% का, आर ओ सी है 23% का। और ये देखिए जितनी भी कंपनियां हैं सभी की सब पॉजिटिव में हमें रिटर्न देते हुए दिखाई दी हैं अभी तक, और आगे भी संभावना है कि अच्छे रिटर्न मिलेंगे इनसे। बात करें कॉन्ज और प्रोज की तो देखिए 34% की प्रमोटर होल्डिंग है, ये थोड़ा सा इसका कॉन्ज है, कम है ये, और डेबिटर डेज इसके इंक्रीज हुए छियासठ से बयासी हो गए हैं। लेकिन अगर प्रोज देखें तो देखिए ऑलमोस्ट ये कंपनी डेप्ट फ्री है, 19% का 5 साल की प्रॉफिट ग्रोथ इसने बना रखी है और हेल्दी डिविडेंड पे आउट अड़तीस परसेंट का बना हुआ है। कंपनी के रिजर्व की बात करें तो रिजर्व हैं 473 करोड़ के, 41 करोड़ का एक छोटा सा कर्जा है कंपनी के ऊपर। साथ ही साथ बात करते हैं देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो 34% है प्रमोटर्स के पास, एफआईआई के पास पंद्रह परसेंट और ये देखिए आप चौंतीस परसेंट, ये जो है थोड़ी बढ़ती हुई हमें नज़र आई है पिछले कुछ क्वार्टर से, कुछ साल से, तो अच्छा है ये। एफआईआई देखेंगे तो साढ़े चौदह परसेंट और डीआईआई देखिए बीस परसेंट, तो काफ़ी अच्छा शेयर होल्डिंग पैटर्न हमें देखने को मिलता है। इकतीस परसेंट है पब्लिक के पास, तो ये जो कंपनी है इस पर भी नज़र बना के रखी जा सकती है, बहुत शानदार लगती है ये भी। चौथी कंपनी है हमारी पिडिलाइट इंडस्ट्रीज लिमिटेड और इसका जो शेयर प्राइस चल रहा है अभी दो हज़ार चार सौ तीन रुपये का। और इसका अगर देखिए मार्केट कैप देखें तो एक लार्ज कैप कंपनी है, एक लाख बाईस हज़ार एक सौ सत्ताईस करोड़ का मार्केट कैप है, चौरानवे का पी है, इस समय ओवर वैल्यू है थोड़ा, बुक वैल्यू एक सौ तीस की है, बीस का आर ओ ई और आर ओ सी है छब्बीस का, तो काफ़ी अच्छा ये भी हमें देखने को मिलता है। पास्ट में भी इस कंपनी ने हमें बहुत बड़े मल्टीबैगर रिटर्न दिए हैं और देखिए कौन जगह देखें तो साढ़े अट्ठारह गुना अपने बुक वैल्यू से ऊपर ये ट्रेड कर रहा है, लेकिन एक डिविडेंड पे आउट भी इसने हेल्दी बनाया हुआ है सैंतीस पॉइंट चार परसेंट का। अपना ये मोनोपोली रखता है मार्केट में हंड्रेड परसेंट की। और देखिए इस पर जो है कर्जा देखें कंपनी का और रिजर्व, तो रिजर्व हैं छः हज़ार पाँच सौ बावन करोड़ के, बहुत तगड़े रिजर्व हैं और बोरोइंग है सिर्फ छः सौ अस्सी करोड़ की, तो बहुत बड़ी बात नहीं है। एक लाख बाईस हज़ार करोड़ की कंपनी है तो छः सौ करोड़ अगर कर्जा है भी तो बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। और देखिए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न में तो इसका बहुत ही शानदार है, इसका सत्तर परसेंट के लगभग प्रमोटर्स, एफ I I ग्यारह परसेंट, डी I I आठ परसेंट और दस परसेंट है सिर्फ पब्लिक के पास। बहुत अच्छा शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका भी दिखता है। हमारी पांचवी कंपनी है नेस्ले इंडिया लिमिटेड और इसका जो शेयर प्राइस है उन्नीस हज़ार दो सौ का शेयर है इसका। मार्केट कैप इसका भी लार्ज कैप की कंपनी है, एक लाख पिचासी हज़ार एक सौ उन्नीस करोड़ की, दो सौ इकतालीस की बुक वैल्यू है, अठहत्तर का पी, एक सौ तेरह परसेंट का आर ओ ई है और आर ओ सी देखिए एक सौ सैंतालीस परसेंट का, तो बहुत अच्छा हमें आर ओ ई इसमें मिल रहा है। अभी तक इसने अपने जो इन्वेस्टर है करोड़पति बना दिया है उन्हें, तो बहुत अच्छे रिटर्न पास्ट में दिए हैं और फ्यूचर में भी बहुत अच्छे रिटर्न ये हमें दे सकता है। 95 परसेंट की मोनोपोली रखता है ये मार्केट में अपनी, अपने सेगमेंट में, तो बहुत अच्छी बात है। और रिजर्व देखिए 2232 करोड़ के रिजर्व इसके पास हैं पड़े हुए और 280 करोड़ का कर्जा भी है छोटा सा, बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है 200 करोड़ का कर्जा। और देखिए इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका भी बहुत शानदार दिखता है, बासठ दशमलव छिहत्तर परसेंट की प्रमोटर होल्डिंग, बारह परसेंट एफ I I, नौ परसेंट डी I I और पब्लिक है सोलह परसेंट। तो काफ़ी अच्छा हमें शेयर होल्डिंग पैटर्न भी इसका देखने को मिलता है। आज का हमारा छठा और लास्ट शेयर है हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड और ये जो है पच्चीस सौ दस रुपये का इसका करंट प्राइस इस समय चल रहा है। अच्छा खासा एक ग्रोथ इसने दिखाई है पिछले कुछ सालों में। और देखिए तिरासी हज़ार नौ सौ पंद्रह करोड़ की ये कंपनी है, ये भी हंड्रेड परसेंट मोनोपोली रखता है अपने मार्केट में और दो परसेंट के लगभग डिविडेंड देता है। छः सौ चौबीस का इसकी बुक वैल्यू, पी बहुत सस्ता है, इस समय खरीदारी बनती है। आर ओ ई और आर ओ सी दोनों तीस परसेंट के आसपास, फेस वैल्यू है दस की, तो इन फ्यूचर हमें इसमें स्प्लिट भी देखने को मिलता है। और चार्ट हमेशा देखिए इसका ऊपर ही रहता है। अच्छा कुछ कौन देख लेते हैं तो सेल्स ग्रोथ कम है इसकी पिछले कुछ सालों में, पाँच सालों में सिर्फ साढ़े छः परसेंट की है। लेकिन अगर हम इसके प्रोज देखें तो देखेंगे, देखिए ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री कंपनी है, इतनी बड़ी कंपनी होने के बावजूद भी। और पिछले तीन सालों का जो इसने आर ओ ई बनाया हुआ है पच्चीस परसेंट से ऊपर का है। एक हेल्दी डिविडेंड पे आउट बत्तीस परसेंट का इसने बनाया हुआ है, तो बहुत शानदार है सारी चीज़ें। और इसने अपने डेबिटेड रेज को भी इम्प्रूव किया है।
और देखिए सबसे शानदार चीज़ जो इसमें लगती है वो है रिजर्व, 20,517 करोड़ के रिजर्व, और कर्जा है सिर्फ 2 करोड़ का। तो कर्जा कुछ भी नहीं है, बहुत बड़ी कंपनी है 83,000 करोड़ की, उसके सामने 2 करोड़ का कर्जा तो कुछ भी नहीं हुआ। और देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न भी क्या शानदार दिखता है। पब्लिक के पास अगर देखें तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ 5%, और प्रमोटर्स 75%, 7% F I I D I I हैं बारह पर-, बारह पॉइंट बहत्तर परसेंट। तो बहुत अच्छा ये शेयर होल्डिंग पैटर्न हमें देखने को मिलता है। दोस्तों ये कुछ शेयर थे जो 100% monopoli रखते हैं। अगर देखिए आप खरीदना चाहते हैं तो इसमें जो है इन्वेस्टमेंट की सलाह मेरी साइड से नहीं होती है कभी भी, सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए हम वीडियो बनाते हैं। तो खरीदना आप चाहते हैं अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ज़रूर ले लें, तभी इन्वेस्ट करें इनमें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।